नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kumar Rishi and welcome to my channel. क्या होती है एक इंसान की कीमत, चलिए इस कहानी से आपको समझाता हूं। एक बार की बात है, एक टीचर अपने बच्चों को क्लास में पढ़ा रहे होते हैं, तो बच्चों को कुछ नया सिखाने के लिए वो एक 100 का नोट अपनी जेब से निकालते हैं और बच्चों को दिखाते हैं और पूछते हैं कि ये क्या है। सारे बच्चे एक सुर में जवाब देते हैं कि 100 का नोट है। फिर वो सारे बच्चों से पूछते हैं कि कौन इसे लेना चाहता है, तो सारे बच्चे अपना हाथ खड़ा कर देते हैं। अब टीचर उस नोट को लेकर अपनी मुट्ठी में दबाते हैं, उसे कुचलते हैं, मसलते हैं और उसकी हालत बहुत बुरी कर देते हैं। और फिर बच्चों को दिखाते हैं और पूछते हैं कि अब ये नोट किसको चाहिए। सारे बच्चे फिर से हाथ खड़ा कर देते हैं। अब वो टीचर उस नोट को लेकर जमीन पर पटक देते हैं और उसे बुरी तरह कुचलते हैं, मसलते हैं, अपने जूते से गंदा कर देते हैं। अब फिर उस नोट को उठाकर वो बच्चों को दिखाते हैं और पूछते हैं कि इस नोट को अब कौन लेगा। फिर सारे बच्चे अपना हाथ खड़ा कर देते हैं। तो टीचर उन बच्चों से बोलते हैं कि आज मैंने तुम्हें बहुत बड़ा एक लेसन पढ़ाया है। ये 100 रुपए का नोट था, लेकिन जब मैंने इसे कुचला मसला तब भी ये 100 का ही रहा, और जब मैंने इसे जूतों से गंदा किया, उसको दबाया, कुचला मसला, तब भी इसकी कीमत 100 रुपए ही रही। इसने अपनी कीमत नहीं गंवाई। दोस्तों, यही है इंसान की कीमत, हमारी काबिलियत की कीमत। जो कितनी भी बुरी परिस्थितियां आ जाएं, कोई भी हमें कितना ही कुचले मसले, कितनी भी निगेटिव परिस्थितियां हमारे पास आ जाएं, लेकिन हमें अपनी कीमत नहीं गंवानी है। तभी हम सफल होंगे, सक्सेसफुल होंगे। और जितने भी सक्सेसफुल लोग आज आप देखते हैं, उन्हें जमाने ने कुचला है, मसला है, उन्हें नीचे गिराने की कोशिश करी है। उनके घर वालों ने, रिश्तेदारों ने, दोस्तों ने, यारों ने, सब ने उनके अगेंस्ट में बातें करी हैं, लेकिन उन्होंने अपनी कीमत नहीं गंवाई। बस यही सफलता का मूल मंत्र है। हमें किसी भी हाल में अपनी कीमत नहीं गंवानी है। हम कल भी बेहतर थे, आज भी बेहतर हैं। उम्मीद करता हूं कि इस कहानी से आपके जीवन को प्रेरणा मिलेगी और आप सफलता की राह पर चल पड़ेंगे। उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपके लिए प्रेरणादायक रहेगा। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मेरा चैनल Kumar Rishi SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर करिए दोस्तों। आपके मोटिवेशन से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। और जैसा कि मैं हर बार कहता हूं, सुख समृद्धि सफलता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। Thanks for your time. Thank you very much.